हमारे साथाथ सुधीर राज सिंग जी है आज 23 सेप्टेंबर 2018 है आईए उनसे जानते हैं कि बावा साथ डॉक्टर भीमराब अम्बीटकर जी के 101 विख संकब दिवस की क्या मैत्व है तो सुधीर राज सिंग जी बताइए हमें बावा साथ डॉक्टर भीमराब अम्बीटकर जी ने 23 सेप्टेंबर 1917 के दिन एक संकल्प लिया एक अधिप्ठान किया कि जो समस्या उनके साथ आई वो अब उसको जड़ से उखाड फैंकेंगे लगबग 26 साल पांच महिने की उम्र का एक नौजवान जो हमारे डॉक्टर भीमराब अम्बीटकर जी पांच साले चार चार साल तक वो इंग्लेंड और अमरीका में रहे और वहाँ उन्होंने बहुत गहन अद्धन किया दुनिया को समझा और एक समता का वातावरण वहाँ उन्होंने व्यतित किया उससे पहले वो 1913 में बडोदरा यानि जो आज का बडोदा है वहाँ आये थे और लेफटनेंट की नौकरी वहाँ उन्होंने की थी वहाँ से वो स्कॉलर्सिप लेके चात्रबरती वजीफा लेके और विदेश पढ़ने गए पहले अमरीका गए अब फिर वहाँ से लंदन गए तो लोट के आने के बाद में क्योंकि एक करार था एक एग्रिमेंट था वहाँ के जो नरेश थे सियाजी गायकवार्ड जी के साथ में कि आप 10 साल तक हमारे यहाँ नौकरी थरेंगे अमरेट्टी के सचिव है डिफेंस के सचिव है वो बन जाई है तो बावा साथ अपने रिन को चुकता करने के लिए अपने भाई के साथ में जो बड़ोदरा का रेलवे इस्टेसन पुराना वाला है वहाँ उतरते हैं और लेटर के अनुसार महाँ पर पत्र के नुसार महाँ पर उनकी आगवाई के लिए कुछ लोग आने थे जो उनके लिए रहने खाने की वेबस्तावी करते हैं उनको लेके भी आते क्योंकि एक डिफेंस सेक्रेटरी का पद बहुत उचा पद होता है सेना का सचिव यानि सेना जिसके पूरे कंट्रोल में रहती है मगर वहाँ कोई नहीं आया और रहने कोई वेबस्ता नहीं हुई उनको रेल वे स्टेसन पे बगीचे में दो दिन देहना पड़ा मकान नहीं मिला तो जहां भी मकान लेने जाते थे उसे पूछते थे कि आप कौन है वो सीदे-सीदे कहते थे मैं हिंदू हूँ आप मुझे मकान दीजिए मगर उसके बाद वो कहते थे कि आप की जाती क्या है और जाती सुनके मकान को नहीं देते थे एक अनुवाब उनको और भी हुआ कि ये जो बीमारी है ये खाली हिंदूों में ही नहीं है क्योंकि हिंदू होने के नाते हिंदू को मकान देना चाहिए था मगर और भी जो धम के लोग थे और भी जो धर्मों के लोग थे उन्होंने भी उनको मकान नहीं दिया वहाँ असर इस जाती का वहाँ भी था तो वो बहुत परिशान हुए उन्हें वो लिखित में सारी बातें जो नरेश थे और सियाजी गायकवार थे उनको बताईएं लिखित में दी उन्होंने दिवान को कहा कि आप विश्था कीजिए मगर जो दिवान थे उन्होंने भी हाथ कर दिए क्योंकि जाती के आगे वो भी मजबूर हो गए और मकान का उपलब या मकान की उपलबता नहीं हो पाई फिर वो बापिस आगे बापिस आने के बाद में उन्होंने बहुत ज़्यादा परिशान होने के बाद में अपने एक दोस्त को कहा दोस्त ने एक क्रिश्चन फैमिली के लिए लेटर लेखा जब क्रिश्चन फैमिली के लेटर लेखा तो उसने भी हाथ खड़े कर दी उसने कहा कि मेरी पत्रनी हाला की क्रिश्चन है मगर वो ब्रहमनी जो रूल है उनको छुआ छूद को मानती है इसलिए मैं आपी सहायता नहीं कर सकता तो बावा साब ने स्याजी जिदाव गायक वारड़ी से पत लिखा और उनसे कहा कि आप मुझे रिड़न मुक्त कर दें क्योंकि मैं काम करना चाहता हूं मगर काम करने के अलावा मुझे जो यहां रहने खाने की विवस्ता है वो नहीं हो पा रही है और प्रिशासन भी इसको नहीं करवा पा रहा है इस परकार उनने लेटर लेखा रहा है वो हमेसा एक लिए मुंबई आ गए तो जो पहला वाला एक्स्पियंस था जिसमें वो दो दिन तक बाग में रहे और येख जो पारिसी ध्र Congress थी उसमें नाम बदल के पारिसी की ध्रम assignments चाला में रहे तो पारिसी लोगों का जो समुझा आया था वो लठ लेके आ गया और लठ लेके उन्होंने कहा कि तुम हिंदू हो तुम अच्छूत हो और तुम यहां से निकलो तुमने हमारी जो ध्रमसला है वो अपपत कर दी है और वहां से उनको सामाल लेके वो इस्टेसन पे गए और जहां वो मुंबे की गाड़ी के लिए बंबे की गाड़ी के लिए उस गाड़ी में चार घंटे का अंतियार था इसलिए वो चार घंटे तक एक महां कमाटी करके पार्क था उस पार्क में रहे जिसका नाम आज की डेट में सियाजी पार्क है और एक निग्रोध ब्रक्ष के नीचे वट ब्रक्ष के नीचे वहां वो बैठे और उन्होंने चिंतन किया और चिंतन करने के बाद उन्होंने ये पाया कि मैं पड़ा लिखा इन सबसे अच्छा कपड़ा पहने हुए अमरीकन अंग्रेजी स्ट्यालिका कपड़ा पहने हुए सबसे ज़्यादा विद्वान, सबसे ज़्यादा डिगरी साफ, सुद, गोरा, रोज नहने वाला व्यक्ति अगर उसको सम्मान नहीं है तो ये बात इसपश्ट हो जाती है कि जो छुआ छूट है या जो लोग ये कहते हैं कि ये लोग अच्छूट जो लोग है वो गंदे रहते हैं या पड़े लिखे नहीं है या उनमें समझदारी नहीं है इसलिए हम उनसे घ्रणा करते हैं ये बात निराधार है जूट है घ्रणा उनके मन में बसी हुई है जाने जाने पे दरी उठाली जाती है, मेरे से कोई आँख नहीं मलाता है, मेरे कोई इसपर्स करने को दूर दूर तक भी त्यार नहीं है और उन्होंने राज सासन को भी नहीं माना। इस संकल्प को बाबा साब का सबसे बड़ा संकल्प मला जाता है, क्योंकि बाबा साब कि पहले जो गुरू है उन्होंने भी बहुत संकल्प किये हैं। राप्त नहीं के लिए चाहे मेरी खाल सुकर जाएं चाहे में मर जाओं चाहे मेरी हड्यां बाहर जाएं निकलखे में मगर मैं ग्यान पराप्त करूँगा और ऐसा अदिठान करूँगा सबसे बड़ा राज रहा है भारत के अंदर सबसे बड़ा राज रहा उनके पुत्र ने भी किया और उनके पोत्र ने भी किया जब तक राज एक करवना से चलता रहा पंच्सील चलता रहा उनकी जो सीमाएं थी वो इरान से लेके और बर्मा तक थी और जैसे ही पंच्सील भा जब उनका अपमान किया वो शुद्र थे और शुद्र होने के नाते एक ब्राद में अपने दोस्त के साथ गए थे जो दूश की ब्राद मानी जाती है ब्रहमनी ब्राद मानी जाती है और वहां उनको शुद्र क्या क्या गया उनको लात मारके वहां से निकाला गया उनके कप् पिशलाओंगार उन्होंने अपनी पत्नी पढ़ाई महिलाओं के लिए बालिकाओं के लिए स्कूल जो बंद थे वो खोले और सब को उन्होंने सिक्छा पढ़ाई उसके बाद बावा साहब का संकल्प पाता है जो विस्विक कियाता है क्योंकि बावा साहब का संकल्प इस नहीं है बहुत बड़ा है क्योंकि उनके पास मैं अभाब था और उसके बाद जो मानने वर काशिराम साहब है उन्होंने संकल्प किया कि आज के बाद मैं ना घर जाओंगा, ना किसी मरे में जाओंगा, ना किसी दावत में जाओंगा और मैं पूरा जीवन बावा साम बेट कर और जो जोतीवा फुल हैं उनके रास्ते पे चलता हुआ इस जो मिशन है, ये जो हमारा जाती उनमुलन सिधान्त है इसको आगे करते हुए मैं से खतम करूँगा और दुनिया में समानता स्थापित करूँगा तो ऐसे प्रण जो हुए जितने भी उनको बुद्ध की भासा में अधिठान बोलते हैं पाली भासा में पुरानी भासा में अधिठान बोलते हैं इसलिए इसको विस अधिठान दिवसो बोला जाता है, वर्ड रिजुलूशन डे बोला जाता है, क्योंकि बावा साव अम्मेटकर का जो अधिठान है, वो सबसे बड़ा इसलिए माना जाता है, कि बावा साव अम्मेटकर के पास में कुछ था ही नहीं, ना रोटी खाने के पैसे थे ना कपड़े थे उनके बच्चे आवह में मर गए उनको आने जाने के पैसे नहीं होते थे आंदोलन के लिए उन्हें जगे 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 मिटिंग करके पैसे खटे करने पड़ते थे और उनके दुस्वण सारे थे और फिर भी वो इतना चीप किया है कि उन्होंने एक ऐसा समिधाल लिखा जो पूरी दुनिया मानती है इसलिए इसको विस्व अधित्थान दिवसो बोला जाता है और ये क्योंकि बहुत सारे लोग जो संकल्ब लेते हैं वो नीची संकल्ब होते हैं स्वार्थी संकल्ब होते हैं मेरे मैं धन बहुत कमाऊं मैं नौकरी बहुत करूँ या मेरा ये काम सिद्ध हो जाए मैं संकल्ब करता हूँ पूरे भारत में एक चारो तरफ जगे जगे संकल्प उकी बारा रखी है यह संकल्प देवस बहुत महत्पूर है आप भी आज के दिन कोई संकल्प कीजिए जैसे हमारे महापुर्सों ने, जैसे गौतम बुद्ध ने किया, जैसे सम्राठा सोक ने किया, जैसे बावा साव अमेट करने किया, जैसे जोदी वाफुले ने किया, जैसे मानेवर काशिरामजी ने किया, वैसे ही छोटे मुटे जितने भी संकल्ब हमारे होते हैं, वो सभी अच्छे हैं धन्यवाद